तो जय हिंद, नमस्कार साथियों, मैं मुकेश सर आप सभी का स्वागत करते हैं स्टूडेंट आज के इस क्लास में। स्टूडेंट अगर आप सभी भी UP Police Constable 2024 एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यकीन मानिए स्टूडेंट आज की क्लास आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि स्टूडेंट आज की इस क्लास में हम लोग बात करने वाले आप सभी के लिए जीके मॉडल पेपर, यानी कि जीके के महत्वपूर्ण प्रश्नों को आज हम लोग कवर करने वाले हैं, जो कि UP Police में आप सभी के बार-बार पूछे जाने वाले प्रश्नों का संग्रह इस क्लास के अंदर लिया गया। तो आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है स्टूडेंट कि क्लास के एंड तक आप सभी जरूर देखिएगा। तो चलिए स्टूडेंट आज की इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। एंड स्टूडेंट जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं स्क्रीन पर कि सारे प्रश्न स्टूडेंट आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट लिया गया है। तो आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है स्टूडेंट की क्लास को एंड तक आप सभी जरूर देखिएगा, क्योंकि सारे प्रश्न आप सभी के लिए एग्जाम ओरिएंटेड लिया गया। तो चलिए स्टूडेंट आज की इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। आप सभी का पहला प्रश्न जो पूछा जा रहा है, ध्यान दीजिएगा, करें कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में तात्या टोपे ने किस जगह पर क्रांति का संचालन किया था? तात्या टोपे ने अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति था उसका संचालन कहां पर किया था? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी, यानी कि कानपुर में इसका संचालन किया था। तो ऑप्शन नंबर सी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का दूसरा नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि स्वतंत्र भारत के प्रथम प्रधानमंत्री किस प्रदेश के थे? ये क्वेश्चन स्टूडेंट आप सभी के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। पूछा जा रहा है कि स्वतंत्र भारत के प्रथम प्रधानमंत्री किस प्रदेश के थे? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी, यानी कि उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं। ऑप्शन नंबर सी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। और स्टूडेंट अगर आप सभी दिल से उस वर्दी को पाने के लिए अपने जोश और जज्बे के साथ इस तैयारी को कर रहे हैं तो आप सभी एक वादा कीजिए कि सारे प्रश्न का आंसर आप सभी को सबसे पहले कमेंट बॉक्स में देना है, जिससे कि स्टूडेंट इससे आप सभी को एक बेनिफिट मिलने वाला है कि आप सभी के अंदर एक कॉन्फिडेंस लेवल आएगा कि मैं तो इतने क्वेश्चन को कर पा रहा हूं तो मैं अपने वर्दी के सपने को साकार कर सकता हूं। तो आप सभी दोस्तों हमारे साथ साथ हर एक प्रश्न का आंसर आप सभी कमेंट बॉक्स में प्लीज जरूर दीजिएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी से थ्री नंबर प्रश्न यहाँ पर पूछा जा रहा है, ध्यान दीजिएगा, करें कि उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक दूरी तय करने वाला राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक दूरी तय करने वाला राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? राजमार्ग वन, सॉरी टू, राजमार्ग थ्री या राजमार्ग ट्वेंटी फोर या राजमार्ग ट्वेंटी एट। तो राइट आंसर हो जाएगा स्टूडेंट आप सभी का यहाँ पर, आ, फोर का आप, आ, सॉरी थ्री का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि राजमार्ग दो आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का फोर नंबर प्रश्न क्या पूछा जा रहा है। उससे पहले स्टूडेंट आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपसे मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास स्टूडेंट आप तक सबसे जल्द पहुंचते रहे। चलिए फटाफट इस क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा। पूछा जा रहा है कि सर्वप्रथम मानव ने किस धातु का प्रयोग करना शुरू किया, यानी कि जो भी आदि मानव थे, सर्वप्रथम जो मानव थे उन्होंने पहली बार किस धातु का प्रयोग किया था। तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का तांबा। और दोस्तों यहाँ पर यह भी प्रश्न पूछा जाता है कि इससे बनने वाला जो औजार था वो कुल्हाड़ी था। क्या था दोस्तों? कुल्हाड़ी हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का फाइव नंबर प्रश्न है कि मौर्य वंश का संस्थापक कौन था। तो मौर्य वंश के संस्थापक की बात करते हुए स्टूडेंट तो ऑप्शन नंबर ए में है अशोक, बी में बिंदुसार, सी में बृहद्रथ और डी में चंद्रगुप्त मौर्य। तो मौर्य वंश के संस्थापक की बात करते तो आप सभी के चंद्रगुप्त मौर्य हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते आप सभी का सिक्स नंबर प्रश्न यहां पर पूछा जा रहा है कि पुष्यमित्र शुंग द्वारा किए गए अश्वमेध यज्ञों का विवरण किस लेख से मिलता है। यह भी क्वेश्चन पर स्टार मार लीजिएगा क्योंकि यह भी प्रश्न आप सभी के लिए काफी इंपोर्टेंट हो जाता है। यहां पर पूछा जा रहा है कि पुष्यमित्र शुंग द्वारा किए गए अश्वमेध यज्ञों का विवरण किस लेख से मिलता है। तो राइट आंसर हो जाएगा सिक्स का ऑप्शन नंबर डी, यानी कि अयोध्या लेख से ये प्राप्त होता है। एंड स्टूडेंट आपसे के प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है क्योंकि अयोध्या में राम मंदिर का जो निर्माण किया गया है तो अयोध्या आप सभी के काफी चर्चित है, तो उससे आप सभी के काफी इंपॉर्टेंट बनने का संभावना है। तो आप लोग इस टॉपिक को थोड़ा सा अच्छे तरीके से केयर कीजिएगा। चलिए स्टूडेंट अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं। आप सभी का सेवन नंबर प्रश्न यहाँ पर पूछा जा रहा है कि अठारह के स्वतंत्रता संग्राम का प्रारंभ उत्तर प्रदेश के किस नगर से नगर में नगर से और कब हुआ था। यानी कि अठारह सौ सत्तावन की जो संग्राम था, अठारह सौ अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम का जो आरंभ था उत्तर प्रदेश के किस नगर में हुआ और कब हुआ था। तो आप सभी को पता होगा स्टूडेंट कि मेरठ अठारह सौ सॉरी अठारह सौ सत्तावन तो हो गया, दस मई को हुआ था। ऑप्शन नंबर बी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सेवन का।
चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हुए स्टूडेंट आप सभी से एट नंबर प्रश्न यहाँ पर पूछा जा रहा है कि सन अठारह में उत्तर प्रदेश की राजधानी आगरा से किस नगर में स्थानांतरित कर दी गई थी। ये भी क्वेश्चन पर स्टार मार लीजिएगा क्योंकि ये भी प्रश्न आप सभी के लिए काफी इंपोर्टेंट होने वाला है। यहां पर आप सभी से पूछा जा रहा है कि अठारह सौ सत्तावन सॉरी अठारह सौ अंठावन में उत्तर प्रदेश की राजधानी आगरा से किस नगर में स्थानांतरित कर दी गई थी। तो एट का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि इलाहाबाद कर दी गई थी। ऑप्शन नंबर ए स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर एट का। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का नाइन नंबर यहां पर प्रश्न पूछा जा रहा है कि लोक नृत्य राहुला का संबंध उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से है। आप सभी अगर स्टूडेंट अगर UP Police के 2024 के न्यू नोटिफिकेशन को आप सभी ने सिलेबस को अगर देखा होगा तो आप सभी को स्टूडेंट वहां पर अक्षर एकदम फ्रेश अक्षर में लिखा गया है कि आप सभी से नृत्य से भी प्रश्न इंपोर्टेड पूछे जाएंगे। तो यहां पर पूछा जा रहा है कि लोक नृत्य राहुला का संबंध उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र से है। तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का बुंदेलखंड क्षेत्र से। ऑप्शन नंबर ए स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर नाइन का। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते आप सभी का दस नंबर प्रश्न यहां पर पूछा जा रहा है कि प्रमुख लोक नृत्य फोल्क डांस चरकुला निम्नलिखित में से किस क्षेत्र का है। चरकुला की बात किया जा रहा है तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का दस का ऑप्शन नंबर सी यानी कि ब्रिज भूमि हो जाएगा। स्टूडेंट आप लोग एक सपोर्ट नहीं करते कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को वाले आ, बेल आइकन को प्रेस कर दोस्तों थोड़ा सा लाइक कर देते तो आप सभी के अगर लाइक करते तो हम जैसे टीचर का थोड़ा सा मोटिवेट मिलता है एंड आप सभी के लिए बेहतर से बेहतरीन करने का प्रयास किया जाता है। तो प्लीज स्टूडेंट अभी चैनल को सब्सक्राइब कर वो बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और लाइक वाले बटन को भी क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का ग्यारह नंबर प्रश्न यहाँ पर पूछा जा रहा है कि कानपुर में अठारह में क्रांतिकारियों का नेतृत्व किसने किया था। यही क्वेश्चन स्टूडेंट हम लोगों ने शुरू शुरू किया था कि अठारह की क्रांति जो संग्राम था वो उसका नेतृत्व यहाँ पर तात्या टोपे ने किया था, जो कि अठारह का जो था, जो कि कानपुर में किया था। तो यहाँ पर स्पष्ट रूप से इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, सॉरी अठारह की यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, नाना साहब ने किया था। यहाँ पर नेतृत्व की बात किया जा रहा है तो आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा नाना साहब। लेकिन यहाँ पर स्टूडेंट आप लोग ध्यान दीजिएगा कि अभी हम लोगों ने जो शुरू शुरू वाला प्रश्न जो यहाँ पर रीड किए थे चलिए बारह नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि 1905 के बनारस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था। ये सारे प्रश्न थोड़ा सा और टाइप के दिखते हैं एंड बहुत ही छोटे छोटे प्रश्न हैं, लेकिन यही स्टूडेंट जब आप लोगों के एग्जाम में पूछा जाता है तो कई स्टूडेंट की हालत पंचर हो जाती है। क्योंकि देखिए हम लोग क्या करते हैं कि सारे चीज़ जो हम लोग करते हैं ना बहुत ही नॉर्मल नॉर्मल क्वेश्चन को हम लोग लगा लेते हैं। हड़प्पा सभ्यता हुआ उसमें जो प्रश्न बनने वाला तो वो सारी चीज़ हम लोग कर लेते हैं, लेकिन जब भी आप सभी के जो डीपली प्रश्न पूछा जाता है वो भी बहुत ईजी प्रश्न, तो लड़के उसमें मार खा जाते हैं और उनका सिलेक्शन नहीं हो पाता है। तो आप सभी को ऐसे सारे प्रश्नों को कवर करना है जिससे आके आप लोग के एग्जाम में कहीं से भी प्रश्न पूछे तो आप लोग एकदम बिना डरे आप लोग आंसर दे पाए। तो बारह का राइट आंसर हो जाएगा बी, यानी कि गोपाल कृष्ण गोखले जी हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं। आप सभी का तेरह नंबर प्रश्न है कि अंग्रेजी सेनापति ह्यू रोज को उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र की क्रांतिकारी दमन का कार्य सौंपा गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का तेरह का ऑप्शन नंबर सी, यानी कि बुंदेलखंड आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तेरह का बुंदेलखंड, ऑप्शन नंबर सी। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का चौदह नंबर प्रश्न यहाँ पर पूछा जा रहा है कि कुंवर सिंह ने अंग्रेज कर्नल मि-, आ, मिलमैन को कब परास्त, आ, परास्त किया था? कुंवर सिंह ने अंग्रेज कर्नल मिलमैन को कर, आ, कब परास्त किया था? चौदह का जो राइट आंसर हो जाएगा छब्बीस मार्च अठारह सौ अंठावन को। ऑप्शन नंबर बी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का पंद्रह नंबर प्रश्न यहाँ पर पूछा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश के गोरखपुर नगर पर नाजिम मीर मोहम्मद हसन के कब अधिकार कर स्वतंत्रता की घोषणा की गई थी? तो पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि इक्कीस सितंबर अठारह सौ सत्तावन को। ऑप्शन नंबर सी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का सोलह नंबर प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश भारतीय स्वतंत्र का स्वतंत्र का उत्तर प्रदेश भारतीय स्वतंत्र का एक पूर्ण राज्य कब बना था? जो उत्तर प्रदेश से स्टूडेंट यहां पर पूछा जा रहा है कि भारतीय स्वतंत्र का एक पूर्ण राज्य कब बना था। सोलह का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी, यानी कि छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। ऑप्शन नंबर बी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का सत्रह नंबर प्रश्न यहाँ पर पूछा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में खानवा का प्रसिद्ध युद्ध, उत्तर प्रदेश में खानवा का प्रसिद्ध युद्ध किसके बीच लड़ा गया था? तो उत्तर प्रदेश के प्रसिद्ध युद्ध खानवा के बात करते तो आप सभी को पता होगा कि बाबर और राणा सांगा के बीच ये युद्ध लड़ा गया था, ठीक है ना, जो कि आप सभी का अठारह सौ सत्ताईस, यहाँ पर सॉरी पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में लड़ा गया था, ठीक है, पंद्रह सौ सत्ताईस में, और 1526 में पानीपत का युद्ध एंड उसके बाद चंदेरी अट्ठाईस और उनतीस में उसी का घाघरा का युद्ध लड़ा गया था, जो कि बाबर ही ने इस सबको नेतृत्व किया था। चलिए अगला प्रश्न उसी का अठारह नंबर कि उत्तर प्रदेश में कालिंजर का युद्ध किसके बीच हुआ था, जो कि 1202 से 1203 के बीच हुआ था। कालिंजर का युद्ध ये काफी इंपोर्टेंट है एंड आप सभी के एग्जाम में युद्ध से भी प्रश्न पूछे जाते हैं। तो 18 का राइट आंसर हो जाएगा कुतुबुद्दीन ऐबक और परमदी देव के साथ हुआ था, परमदी देव के साथ। ऑप्शन नंबर सी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का 19 नंबर प्रश्न यहाँ पर पूछा जा रहा है कि औरंगजेब द्वारा आगरा के किस किले पर कब अधिकार किया गया था। औरंगजेब द्वारा आगरा के किले पर कब अधिकार किया गया था। 19 का राइट आंसर हो जाएगा डी, यानी कि 8 जून सोलह सौ अंठावन को किया गया था। ऑप्शन नंबर डी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाता है। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का 20 नंबर प्रश्न यहाँ पर पूछा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में अवध के सूबेदार सुजाऊ, सुजाउद्दौला को अंग्रेजों द्वारा कब हटाया गया था। अंग्रेजों द्वारा कब हटाया गया था सूबेदार पद से। तो 20 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 1765 में। ऑप्शन नंबर बी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं 21 नंबर है कि उत्तर प्रदेश में झांसी के किले पर अंग्रेजों का अधिकार कब हुआ था। उत्तर प्रदेश में झांसी के किले पर अंग्रेजों का अधिकार कब हुआ था। 21 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि 15 अप्रैल अठारह सौ अंठावन को। ऑप्शन नंबर ए स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं 22 नंबर की बहलोल लोदी अठा चौदह सौ अड़तालीस ने अड़तालीस में उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर अधिकार किया था। तो बहलोल लोदी की बात करते हैं कि उत्तर प्रदेश के आ, ये किस स्थान पर अधिकार किया था। 22 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि जौनपुर पर किया था। ऑप्शन नंबर बी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं 23 नंबर है कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने 20 मार्च सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में उत्तर प्रदेश का कौन सा बड़ा किला हथियाया था। ईस्ट इंडिया कंपनी ने 20 मार्च 1772 में उत्तर प्रदेश के कौन सा बड़ा किला को अपने हाथ में कर लिया था, अपने कब्जा में किया था।
तो 23 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि चुनार दुर्ग को। ऑप्शन नंबर बी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं 24 नंबर प्रश्न की निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति अलीगढ़ आंदोलन से संबंधित था? इनमें से ऐसे कौन से व्यक्ति हैं जो कि अलीगढ़ आंदोलन से संबंधित थे? 24 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि सर सैयद अहमद खां हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर बी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं 25 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि बरेली में स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व किसने किया था? बरेली में स्वतंत्रता संग्राम के नेतृत्व की बात किया जाए तो 25 का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर डी यानी कि खान बहादुर खान ने किया था। ऑप्शन नंबर डी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं 26 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने ग्यारह सौ तिरानवे ईस्वी में उत्तर प्रदेश के किस नगर को मुस्लिम राज्य में मिलाया था? 26 का ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा मेरठ को। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं 27 नंबर की उत्तर प्रदेश के प्रयागराज स्तंभ लेख को सर्वप्रथम किसने पढ़ा था? ये क्वेश्चन आप सभी के लिए काफी इंपोर्टेंट है, एग्जाम ओरिएंटेड स्टार मार्क के लिख लीजिएगा कि उत्तर प्रदेश के प्रयागराज स्तंभ लेख को सर्वप्रथम किसने पढ़ा था। 27 का ऑप्शन नंबर बी हो जाता है यानी कि जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा था। ऑप्शन नंबर बी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं 28 नंबर की अहरौरा शिलालेख उत्तर प्रदेश के किस जिले में पाया गया है? अहरौरा शिलालेख उत्तर प्रदेश के किस जिले में पाया गया है? 28 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि वाराणसी में पाया गया है। ऑप्शन नंबर ए स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न आपसी का 29 नंबर की उत्तर प्रदेश के किस स्तंभ लेख से भारत के राष्ट्रीय चिन्ह को लिया गया है? यह भी क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, आप सभी स्टार मार्क के लिख लीजिएगा कि उत्तर प्रदेश के किस स्तंभ लेख से भारत के राष्ट्रीय चिन्ह को लिया गया है। 29 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि सारनाथ स्तंभ लेख से लिया गया है। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का 30 नंबर प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश के मथुरा नगर में किस शासन का शासक का स्तंभ लेख स्थित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा स्टूडेंट आपसे कमेंट बॉक्स में देना है। एंड देखते हैं स्टूडेंट कितने स्टूडेंट इस क्वेश्चन का राइट आंसर कमेंट बॉक्स में दे पाते हैं। तो आज के क्लास स्टूडेंट आपसे कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आपसे क्लास अच्छा लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास स्टूडेंट आप तक सबसे जल्द पहुंचते रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में student. Thanks for watching my class.